हेलो नमस्कार मित्रों, Study Exam Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं Study Exam Academy के इस यूट्यूब चैनल पर Indian army की जो तीन साल की जो भर्ती की प्रोसेस है उसके बारे में कुछ प्रश्नों का आंसर लेके आया हूं आपके सामने। पहला प्रश्न पूछा जा रहा था बहुत ही ज़्यादा कि सर इसके अंदर आयु सीमा क्या है। सबसे बड़ा प्रश्न है कि इसके अंदर आयु सीमा क्या रहने वाली है। दूसरा प्रश्न था इसमें कि इसमें भर्ती की प्रोसेस क्या रहेगी, यानी कि इसके अंदर इंटरव्यू होगा या नहीं होगा, इसका सिलेबस क्या रहने वाला है। सबसे बड़ा दूसरा प्रश्न यही था। अगला प्रश्न था इसमें क्या इसमें तीन साल के बाद क्या इसमें पेंशन मिलेगी या नहीं मिलेगी, ठीक है। और तीन साल की नौकरी करने के बाद क्या होगा, क्या प्राइवेट और गवर्नमेंट जॉब में छूट मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये सबसे बड़े इसमें प्रश्न थे। तो देखो मैं इसी के बारे में आज विशेष आप उसके चर्चा करूंगा डिटेल के साथ। देखो सबसे बड़ी बात यह है कि इसके अंदर ये जो इस प्रकार का जो प्रोसेस Indian army जो लेके आई है वो क्यों लेके आई है, सबसे बड़ी बात यह है। तो इसमें क्या होगा, जो एक युवा का Indian army में जाने का जो जुनून होता है वो जुनून पूरा होगा, यानी एक युवा का जो आर्मी का जुनून है वो जुनून उसमें पूरा होगा। दूसरी बात यह है कि इसमें जो युवा है वो अनुशासित होगा। तीसरी बात यह है कि इसमें बेरोजगारी कम होगी। किस प्रकार से होगी, मान लो कि जैसे कि हम ट्रेन में यात्रा करते हैं, मान लो कोई भी हो, कोई भी युवा है वो मान लो ट्रेन में कहीं जाता है, मान लो उससे मान लो कहीं आर्मी मैन मिलता है कहीं पर भी, जब वो उसको वर्दी में देखता है, उसका जो अनुशासन देखता है, तो उसका भी मन करता है कि मैं भी इस प्रकार की वर्दी पहनूं, उसकी भी इच्छा होती है Indian army की। तो इस प्रकार से जो युवा का जो जुनून है वो जुनून क्या होगा, इसमें पूरा होगा। अब हम सबसे बा, पहले बात करते हैं क्या इसमें आर्मी कोटा मिलेगा। तो आपको सबसे पहले मैं इसका बता दूं कि तीन साल की जो जॉब होगी इसके बाद आपको हंड्रेड परसेंट यानी आर्मी का इसमें कोटा मिलने वाला है। यानी इसके बाद आपको आर्मी का जो आर्मी मैन आप कहलाओगे, आर्मी की पूरी आपको सुविधा मिलेगी, ठीक है। उसके बाद अगला था क्या इसमें हम प्राइवेट सेक्टर में जा सकते हैं, यानी तीन साल के बाद क्या होगा। देखो तीन साल के बाद जब आपको आर्मी का आपको पास सर्टिफिकेट बन जाएगा तो उसके बाद आप प्राइवेट जो सेक्टर है उसमें बहुत सारी कंपनियां ऐसी होती है जहाँ एक्स आर्मी मैन का अलग से जहाँ दर्जा दिया हुआ होता है, उनको बहुत सारी नौकरी में गवर्नमेंट या प्राइवेट जॉब में छूट मिलती है। तो आपको गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब में इसमें छूट मिले मिलने वाली है, ठीक है। अगली बात है क्या इसमें पेंशन मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो देखो इसका मैं आंसर यही है कि इसमें आपको पेंशन नहीं मिलने वाली है, इसमें पेंशन नहीं मिलेगी किसी भी प्रकार से। तो फिर उसका उद्देश्य क्या है, आखिर सरकार ने ऐसा प्रस्ताव क्यों रखा है, क्या उद्देश्य है गवर्नमेंट का। देखो गवर्नमेंट का उद्देश्य यही है कि जब मान लो कि इसमें जो सरकारी जो ऑफिसर वगैरह होते हैं गवर्नमेंट INDIAN ARMY के, उनको जब पेंशन दी जाती है जिसमें से INDIAN ARMY का जितना बजट आता है उस बजट का 38% उस पेंशन में चला जाता है। तो इससे देखो एक तो इस प्रकार से जो देश की अर्थव्यवस्था है उसमें काफ़ी हद तक सुधार होगा, ठीक है। देखो जिसमें INDIAN ARMY का मान लो अभी जो 10 से 15 साल तक जो सर्विस होती है ऑफिसर की, तो उसमें कम से कम एक ऑफिसर पर 5 करोड़ का खर्चा आता है। लेकिन जब 3 साल के लिए इस प्रकार का जब ये सिस्टम चलेगा तो 3 साल के लिए एक ऑफिसर पर 80 से 90 लाख का ही खर्चा होगा, यानी एक ऑफिसर पर 3 से 4 करोड़ रुपयों की क्या होगी, बचत होगी, ठीक है। अगला है कि इसमें क्या होगा कि ऑफिसर होंगे वो युवा ऑफिसर मिलेंगे, बिल्कुल ठीक है। अब अगला प्रश्न था कि इसमें सैलरी कितनी होगी, तो मैं सैलरी के बारे में बात करूं तो इसमें अभी मानकर चले हम तो इसमें 90,000 के लगभग सैलरी होगी, यानी बहुत ही अच्छी सैलरी होने वाली है। इसमें देखो आयु सीमा क्या निर्धारित है, इसका कोई अभी नोटिफिकेशन नहीं आया है आयु सीमा का। फिर भी हम यदि बात करें तो इसमें देखो अधिकतम आयु सीमा लगभग माने तो इसमें पैंतीस वर्ष, पैंतीस वर्ष यानी 35 वर्ष तक हो सकती है, इसकी ज़्यादा संभावना है। अगला है क्या ये टीए आर्मी की तरह होगा, तो देखो टीए आर्मी में क्या होता है, जो टीए की टेरिटोरियल आर्मी होती है, जो पैदल सेना है, उसका अपना सिस्टम अलग है, वो इस INDIAN ARMY से थोड़ा उसका सिस्टम फंडा थोड़ा अलग है। तो इसमें क्या होता है कि 18 से 42 साल तक हम टीए में जा सकते हैं, टेरिटोरियल आर्मी में जा सकते हैं। तो यानी ये टीए आर्मी से बिल्कुल क्या है, अलग है। अगला प्रश्न है कि प्राइवेट व गवर्नमेंट जॉब में छूट मिलेगी, तो हाँ बिल्कुल प्राइवेट और गवर्नमेंट जॉब में आपको इसमें छूट मिलेगी। अगला प्रश्न क्या है, इसमें इंटरव्यू होगा, तो बिल्कुल आप निश्चित रहिए इसके अंदर आपका इंटरव्यू होगा, इसमें आपका इंटरव्यू होगा। और इसका भर्ती प्रोसेस क्या रहेगी, देखिए भर्ती प्रोसेस जो अभी वर्तमान में जो चल रही है वही भर्ती प्रोसेस रहने वाली है। उसी प्रकार से फिजिकल होगा, मेडिकल होगा, रिटन होगा, यानी इसमें कोई छूट नहीं मिलने वाली है। जिस प्रकार की अभी प्रोसेस चल रही है सेम टू सेम वही प्रोसेस रहने वाली है। इसका सिलेबस क्या होगा, तो सिलेबस में देखो कोई बाहर से तो कोई प्रश्न आने वाले हैं नहीं, लेकिन अभी INDIAN ARMY ने जिस प्रकार से अभी प्रश्न आ रहे हैं तो फिक्स नहीं है, हो सकता है उसमें इंग्लिश भी और जोड़ दे, क्योंकि जो ऑफिसर होते हैं तो इस रैंक तक इंग्लिश आती है, तो इसमें इंग्लिश को और जोड़ दिया जाएगा। इंग्लिश है, मैथ है, रीजनिंग है, साइंस है, ये जो टॉपिक है ये इसके अंदर रहने वाले हैं। तो इसके अंदर आपको यदि और भी इसके अलावा INDIAN ARMY से रिलेटेड और इस भर्ती से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं वीडियो के नीचे। तो साथियों ये जानकारी आपको कैसी लगी, यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब साथियों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाला हमारा हर वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद साथियों, जय हिंद।